World Economic Forum की Readiness for the Future of Production Report 2018 में भारत को Global Manufacturing Index में 300 पाइदान पर रखा गया है इस रिपोर्ट में भारत को अपनी युवा शक्ती को शिक्षित और कौशर बनाने के अलावा प्रदूशन पर काबू करनी की भी नसीहत दी गई है नोट बंदी के तुरंद बाद यानि नवंबर 2016 के मुकाबले नवंबर 2017 में और द्योगिक उतपादन की दर में 8.4 पीज़दी की बढ़ताई है हालाकि सरकारी आंकडे के जारी होने के तुरंद बाद World Economic Forum ने Readiness for the Future of Production Report 2018 जारी किया जिसमें भारत को Structure of Production यानि उतपादन की संरचना के पैमाने में दुनिया में 30 में पाइदान पर रखा गया है Structure of Production, Scale यानि कितना उतपादन हो सकता है और Complexity यानि जटिलता का मानक है इसी तरह Drivers of Production यानि उतपादन के चालकों की सक्षमता के पैमाने पर भारत वेश्व में 44 में पाइदान पर है Drivers of Production, Technology and Innovation, Human Capital, Global Trade and Investment, Sustainable Resources, Institutional Framework और Demand Environment का मानक है इस रिपोर्ट में जापान, कोरिया और जर्मनी पहले दूसरे और तीसरे स्थानों पर है पिछले 30 साल से भारत की उतपादन दर में लगभग 7 फीजदी की बढ़त आई है जबकि उतपादन भारती अर्थविवस्था का 16-20 फीजदी का हिस्सा है World Economic Forum के अनुसार भारत में Human Capital और Sustainable Resource में सुधार लाने की सक्त जरूरत है भारत में जिस युवाशक्ती की बात की जाती है उन्हें शिक्षित बनाना, कौशल बनाना और डिजिटल माध्यमों से अवगत कराना जरूरी है इनके अलावा इस रिपोर्ट में भारत को उर्जा के लिए गैर परमपरागत स्टोथ का इस्तिमाल करके प्रदूशन को कम करने की भी नसीहत दी गई है समराच शर्मा, GoNews